तो आज हम बात करेंगे CSC की एक ऐसी सर्विस के बारे में जिससे आप अपने गांव के, अपने पंचायत के जितने भी विकलांग आदमी हैं, औरत है, बच्चे हैं, उनकी मदद कर सकते हैं। साथ ही आपको CSC इस सर्विस में काम करने का पैसा भी देगा। तो हम बात कर रहे हैं CSC का सर्विस ALIMCO के बारे में, यानी Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India. जी हाँ दोस्तों, इस सर्विस में अगर आप काम करते हैं तो इससे आप अपने गांव के लोगों के लिए, अपने पंचायत के विकलांग लोगों के लिए मदद कर सकते हैं। साथ ही उसके मदद करने के लिए आपको CSC अच्छा खासा पैसा भी दे रहा है। तो आइए जानते हैं कि इस सर्विस में कैसे काम किया जाता है और इससे आपको कितना कमीशन मिलने वाला है। तो आप देख सकते हैं हमने डीजी मेल को ओपन किया है। यहाँ पर 27 जनवरी को एक न्यूज़ लेटर आया है इस सर्विस के बारे में। यहाँ पर आप उसको देख ही सकते हैं। इसके बाद यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे और इस सर्विस के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस सर्विस में क्या करना होगा और ये सर्विस क्या काम करता है, इसके बारे में ये जानकारी दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं free registration service for senior citizen and Divyangjans to get free of cost assistive AIDS and equipment from ALIMCO through CSC, यानी CSC के थ्रू दिव्यांगजनों के लिए, दिव्यांग लोगों के लिए जितने भी इक्विपमेंट होता है, यानी यहाँ पर आप देख ही सकते हैं ये सब इक्विपमेंट जो कि व्हील चेयर हो गया। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर किसी व्यक्ति को आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है तो उसको ये छड़ी भी देगा, जो कि दिव्यांग जनों के लिए ये सब बनाया जाता है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई अगर पैरों से, एक पैरों से नहीं चल पा रहा है, एक पैर उसका ख़राब है, दिव्यांग है, विकलांग है, तो उसको ये बैसाखी भी प्रोवाइड करेगा, जो कि ALIMCO company provide करता है, वो भी फ्री में। और अगर कोई दिव्यांग व्यक्ति कानों से सही से सुनाई नहीं दे रहा है तो उसके लिए जितना भी मशीन होता है उसे भी ALIMC company provide करता है। तो आइए देखते हैं कि कैसे इस सर्विस में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसके हिसाब से जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती है, जैसे कि व्हील चेयर हो गया, ये छड़ी हो गया, या बैसाखी हो गया, या फिर कोई मशीन हो गया, उसे कैसे प्रोवाइड कराएंगे ALMCI company से। तो नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में दिखाया गया है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वैली का कमीशन कितना मिलने वाला है इस सर्विस से। यहाँ पर आप देख सकते हैं valley commission RS 40 rupees per successfully verification application, यानी आप जितने भी दिव्यांगजनों के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसका वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कर देंगे तो आपको पर वेरिफिकेशन पर रजिस्ट्रेशन पर 40 रुपया कमीशन मिलने वाला है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, इसका भी प्रोसेस यहाँ पर दिखाया गया है। तो पहले तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि आपको कौन से वेबसाइट में जाना होगा, जो कि यहाँ पर वेबसाइट का नाम लिखा गया है। चलिए हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं और बाकी का प्रोसेस आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इस वेबसाइट को ओपन कर लिया है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर दूसरा नंबर इंट्रोडक्शन जो है यहाँ फॉलो करना है, बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर डिजिटल सेवा से कनेक्ट करके आपको लॉगिन करना है। नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजिटल सेवा VOCSC connect, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना CSC ID password डालकर साइन इन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देख ही सकते हैं आपका डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ से आप जिस भी दिव्यांग जनों के लिए, दिव्यांग लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे उसका प्रोसेस यहाँ से आप कर सकते हैं। एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे आएंगे, ऐड पर क्लिक करेंगे और आपके पंचायत, आपके गांव में जितने भी दिव्यांग आदमी, औरत, बच्चे हैं उसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसकी ज़रूरत की चीज़ें मुहैया करवा सकते हैं, वो भी फ्री में। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेज ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ बेनिफिशरी का नाम डालेंगे, जो भी दिव्यांग आदमी, औरत या बच्चे हैं उसका नाम डालेंगे। इसके बाद उसका एज यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ से उसका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर उसका फादर या हस्बैंड का नाम डालेंगे। नीचे यहाँ पर उसका एड्रेस, पूरा एड्रेस यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर उसका स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से उसका डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर ब्लॉक या तहसील का नाम सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर उसका विलेज का नाम डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर उसके एरिया का पिन कोड यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स टाइप करना होगा, सिलेक्ट करना होगा। आप आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स देना चाहते हैं, तो जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, राशन कार्ड हो गया, उसी प्रकार से यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स सिलेक्ट करेंगे और उस डॉक्यूमेंट्स का जो नंबर होता है यहाँ नीचे यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल आईडी। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ से उसका कास्ट कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर दिव्यांग आदमी का, औरत का या फिर बच्चे का, उसका एक फोटो कॉपी यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका एक इनकम सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अपलोड करना होगा। और नीचे यहाँ पर उस इनकम सर्टिफिकेट में कितना इनकम, एनुअली इनकम है उसको यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर टाइप ऑफ डिसेबिलिटी के बारे में पूछा गया है। यहाँ पर बताना होगा कि कितने परसेंट वो दिव्यांग है, यहाँ पर परसेंटेज के हिसाब पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर percentage of disability as per documents, यानी अगर कोई व्यक्ति दिव्यांग है तो उसके पास दिव्यांग होने का परसेंटेज यानी कितना परसेंट वो दिव्यांग है उसका भी एक सर्टिफिकेट होता है। उस सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद वो सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने सेलेक्ट किए हैं उस डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप ये सेव कर देते हैं, इसके कुछ दिन बाद उसका एप्लीकेशन वेरिफिकेशन के लिए चला जाता है। जैसे ही उसका एप्लीकेशन वेरीफाई हो जाता है, यहाँ पर उसका एप्लीकेशन आ जाता है। वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसका एप्लीकेशन वेरीफाई दिखाने लगेगा। इसके बाद कुछ ही दिन बाद सरकार की तरफ से उस दिव्यांग व्यक्ति के लिए जो भी चीज़ें आपने रजिस्ट्रेशन किए हैं, जो भी इक्विपमेंट उसे ज़रूरत है, वो सरकार के तरफ से प्रोवाइड कर दिया जाता है। साथ ही आपको इस सर्विस में रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके CSC wallet में 40 रुपया जो कमीशन होता है वो ऐड हो जाता है। तो इस प्रकार से आप अपने गांव या अपने पंचायत के जितने भी लोग हैं जो कि दिव्यांग लोग हैं उनके लिए मदद भी कर सकते हैं, साथ ही पैसा भी कमा सकते हैं। साथ ही आपको इस मदद के लिए CSC की तरफ से कमीशन भी मिलता है। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और भी आने वाली अपडेट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।